नमस्कार साहित यतक के बुक एफे के एक दिने किताब में मैजय प्रिकास पांडे आपका स्वागत करता हूं आज महान ब्यंगलकार हरिशंकर परसाई की जैनती है 22 अगस्त 1924 को मध्यप्रदेश के हुशंगाबाद के जमानी गाउं में आउनका जन्म हुआ था आरंभिक जीवन बहुत कठिनाईयों से विद्धा और पारिवारिक जिम्मेदारियों के बीच भी उन्होंने नागपूर विश्व विद्याले से हिंदी साहित्ये में सनातकुत्तर किया और डिप्लोमा इन टीचिंग का कोर्स किया लगातार वह लिखते रहे और व्यंग विद्धा को जो उचाई आज प्राप्त हुई है वह हरिशंकर परसाई के नित्रित्व कहें या उनके अगवाई एक उनके समकालीन कहें या उनके निबन दोरलेख कहें उनके ब्यंगद से जो पहचान मिली है वह एक अपरतीम ुदाहरें है और शंभवत ह मुण्षी प्रेम चंद के बाद हरिशनकर परसाई उन गिंती के रचनाकारों, कथाकारों, साहित्यकारों में सुमार होते हैं जिनके कोर्स, जिनके वक्तब्य, जिनकी बातें, जिनकी सुक्तियां, जिनकी तिक्षड टिपड़ियां समाज में, पुस्ट कार्ड पर, पुस्टर में, सोसल मेडिया पर यहां से वहां तक घुमती रहती है और पुराने लोगों के साथ ही नई पीड़ी के बीच भी उनके तीके तेवर चर्चा का भीशे रहती है अगस्त में परसाइजी की पुणेति थी उस पर मैंने कईफ़े की एक किताब यक्रम में एक पु स्थक की चर्छा की थी आज मैं पुस्त्सक के साथ अपस्तित हूं वह है हरशंकर परशाइजी का भोलारामका जी अपनाskрам इस संग्रह में वेद प्रकास ने इसको संपादित किया है और परसाई जी के 33 व्यंग सामिल है जो 33 व्यंग है वो सारे के सारे अपने शिल्ब, अपनी विधा, अपनी किपडियों को लेकर इतने चर्चित रहें कि इन में से हिंदे साहित की समझ रखने वाला या जो व्यंग में जिनकी दूची है या जो समकालीन सियासत पर जिन लोगों की नजर रहती है उनमें लगभक सभी लोगों ने इसको पढ़ा होगा परसाई की द्रिश्टि से चाहे वह भारती राजनीती हो, धर्म हो, दर्शन हो, अर्थ, तंत्र हो, संस्कृत हो, समाज हो, समाज की इस् जिवन की विशंगतियों पर, अपने समय पर, समाज पर और समाजिक पाखंड पर प्रहार करती रहे हैं, वो एक तरह से मनुष्य की पीड़ा के व्यंगकार रहे हैं और साथ ही साथ इस्त्री डलित राजनेता, सभी के या तो वो पक्ष में होते थे जो निर्बल है और जो वज़े है कि जो शासकवर्ग का जो नैतिक पतन है, जो भ्रस्ट चार, जो दूगलापन, जो पाखंड है, जो मिथ्याचार है, छल है, प्रपंच है, फरेव है, स्वार्थ परता है, जो नंगापन है, जो दुराचरण है, जो गटबंधन की अवसरबाधिता है, जो पदम यही वह बात है जो हर्शंकर परसाई को संकालीन बनाती है, उन्होंने अपने एक वक्तव्य में कहा था, मैं सुधार के लिए नहीं बदलने के लिए लिखना चाहता हूं, और परसाई की जो रचनाएं हैं, उन रचनाओं में बहुत ही स्व्रम से बेद प्रकास ने एक लंबी भूमिका के साथ उनको संकलित किया है, यहां कंदेश रमण कुमार के निंदारस प्रेमचंद के फटे जूते, कर कमल हो गए, ठिठूरता हुआ गरतंत्र, बेईमानी की परत, दूसरे की महिमा ढोने वाले, नीलकंट, सुजलाम सुफलाम, पगडंडियों का जमाना, पहला सफेद बाल, सहान भूती, विज्यापन में विक्तिनारी, विकलांग स्ट्रद्धा का दोर, फिर उसी नर्मदा मया की जय, सडक बन रही है, अपील का जादू, वह क्या था, आचारी जी, एक्स्टेंसन और वागीचा, भेणे और भेडिये, वैस्लाव की फिसलंग, भोला राम का जीव, सव यात्रा का तोलिया, मेरी अकल का बाल, अकाल उत्सो, बैताल की अठाइसमी कथा, लंका विजय के बाद, टार्च बेचने वाले, एक सुपरमें, इंस पिक्टर, माता दीन, चांद पर, भूख के स्वर, मैं नर्क से बोल रहा हूं, और पहला पापी, ये कुल 33 ब्यंग इसमें सामिल है, कहने की आवस्विक्ता नहीं, कि परसाई ने अपने जीवनकाल में ही तमाम संघर्सों के बीच भी अपनी मेदा से वह ऐस्तिती प्राप पचिसी रूपक कताएं, नीथी कताएं, उदय बहांचरित, फेबल, गुर्की और चेखो के समकष रखती है, लोगपरीता के स्तर पर प्रेमचंद के पटे जूते की बात कहें, तो प्रेमचंद की एक चित्र को, जिसमें वो पतनी के साथ बैटके फोटो खिचा रहे थे, उनके सिर पर किसी मोटे कपड़े की टोपी थी, कुर्ता और धोती पहने थे, कनपटी चिपकी हुई, गालों की हडियाँ भरी हुई, घनी मुचे, और उन सब के बीच पाओं में जो कैनवस के जूते थे, उनके बंद बे तर्ती से बधे थे, और उनको देखकर उसमें एक छेद था, जिससे दाहिने पाओं का जूता ठीक था, लेकिन बाएं पाओं का जो जूता था, उसमें एक बड़ा छेद हो गया था, जिसमें से उनकी अंगली बाहर दिखाई पड़ रही थे, उस दृष्टे को देखकर ये प्रेमचंत के पटे जूते का जो मारक बिंग ल साही के पास था, उसको किसी भी रूप में मेरे लिए अव्यक्त कर पाना खठीन है, लेकिन मैं केवल एक पैराग्राफ इसमें से इसलिए पढ़ता हूँ कि आप समझ सकें कि इस व्यंग संग्रह को किसी भी रूप में इसके प्रचार और प्रसार की जगा, यहां आपके ग कि तुम्हारा जूता फट गया है और अंगुली बाहर दिखरी है, क्या तुम्हें इसका जरा भी अहसास नहीं है, जरा लज्जा, संकोच या जहेंप नहीं है, क्या तुम इतना भी नहीं जानते कि धोती को थोड़ा नीचे खीच लेने से अंगुली ढग सकती है, मगर फि फोटोग्राफर ने जब रेडी प्लीज कहा होगा, तब परंपरा के नुसार तुमने मुस्कान लाने की कोशिस की होगी, दर्द के गहरे कुएं के तल में कहीं पड़ी मुस्कान को धीरे-धीरे खीच कर उपर निकाल रहे होगी कि बीच में ही क्लिक करके फोटोग्राफर नित्थ हैं क्यों कह दिया होगा, विचित्र है या अधुरी मुस्कान, या मुस्कान नहीं है, इसमें उपहास है, ब्यंग है, या कैसा आजमी है, जो खुद तो फटे जूते पहिने फोटो खिचा रहा है, पर किसी पर हंस भी रहा है, फोटो ही खिचाना था, तो ठीक ग्रह रहा हो और तुम अच्छा, चल भाई, कहकर बैट गए होगे, मगर यह कितनी बड़ी ट्रेजडी है कि आदमी के पास फोटो खिचाने को भी जूता नहीं हो, मैं तुम्हारा यह फोटो देखते देखते, तुम्हारे क्लेश को अपने भीतर महसूस करके जैसे रो अब्यंग मुझे एकदम रोक देता है, इसी तरह कि मारक सहली में सारे के सारे 33 के 33 अब्यंग इसके अंदर संकली थे, परसाई के पास जो नेतिक दृष्ट थी, जो गहरा परिवेक्षण था, जो अनवह और अध्ययन था, जो उनकी वैचारिक्ता थी, वही उनको साहसी औ आत्म विश्वासी बनाती है, हर्शंकर परसाई जैसे कई परसाई को जरूरत हिंदी साहित्य की है, व्यंग बिधा को साहित्य के मुख्यधारा में लाने में शरज्योसी के साथ, जिन महनिये लोगों का योगदान था, हर्शंकर परसाई उसमसे एक थे, परसाई जैंती प अगर आप अच्छी बाते पढ़ना चाहते हैं अच्छी किताबे पढ़ना चाहते हैं तो भोला रामका जीव हर्शंकर फरसाई की अपुस्तक अवश्य खरीद कर पढ़ें राज कमल पेपर बैक्स को इस बात के लिए बधाई दी जानी चाहिए कि युपताई तीस ब्यंग क यह संग्रा उन्होंने पेपर बैक्स संस्क्राण में केवल 250 रुपे मुल्य पर उपलब्द कराया है इस संग्रा की जो प्रिष्ट संख्या है वह 160 है उमीद है साहिते तक का यह एपीजोड आपको पसंद आया होगा इस कारिकरे में आपके इस तरह की पुस्तकों की आप कर सकें कल ठीकिसी समय ऐसी ही किसी क्रिती के साथ फिर मिलूंगा देखते रहें साहिते तक धन्यवाद